आप देख रहे हैं राजकोट के भगवती परा में दिये गए नए मुस्लिम कबरस्तान की हालत इस कबरस्तान की जो मांगनी की गई थी वो 1983 में की गई थी और इसको 1984 में स्टेंडिंग कमिटी में एक ठराव एक सो पंचानू नंबर का करके पसार्क कर दिया गया था कबरस्त के लिए जो की राजकोट के जुना वार्ड नंबर पांच में आई है और इसका जो खेत्रफड है वो आठ हजार और चालिस चोरस मिटर है जो सर्वे नंबर बाविस पेकी की है इसके बाद 2011 में ठराव नंबर 14 से जनरल बौर्ड कोर्पोरेशन ने तारिक साथ नौ 2011 को संदी सुनी मुस्लिम जमाट ट्रस्ट को इसका कबजा दे दिया था हाला कि जब कबजा दिया तो वो जमिन सम्थर नहीं थी जो आज तक सम्थर नहीं हुई है कबरस्तान के चोध तरफ चलने की कोई जगह नहीं रही गई है आज कबरस्तान के बगल में ही एक आवास योजना कॉर्पोरेशन बना रहा है जिसके लिए वो सम्थर जमिन कर रहा है और कबरस्तान का एक गेट भी उसने बंद कर दिया है उसके दिवाल के बाजू में ही बिलकुल ये आवास योजना का गंदा पानी निकालने की गटर भी बना रहा है हाला कि ये सब के लिए हाई कोट में एक जागरूत नगरिक अरजी करने वाले हैं